क्या आपको भी शारीरिक कमजोरी फील हो रही है या आपको भी सेक्सुअल डिज़ायर आपकी लो होती नज़र आ रही है? तो ये सब आपके Testosterone Level के डाउन होने की वजह से हो सकता है। चलिए आज बात करते हैं इसी के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर उज्जवल, Dr Health की तरफ से। देखिए, आपने सुना होगा ये testosterone हार्मोन होता है, ये सेक्सुअल डिज़ायर के लिए या आपकी शारीरिक बनावट के लिए, शारीरिक हेल्थ के लिए, आपकी एडल्टहुड के लिए या प्यूबर्टी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो testosterone आपको कैसे बढ़ाना है या ये किस तरह की आपकी चीज़ों पर अफेक्ट डाल सकता है, आज इसी के बारे में बात करेंगे। देखिए, testosterone एक हार्मोन है, वो सेक्सुअल हार्मोन है, वो आपके टेस्टिकल्स ही प्रोड्यूस करते हैं। आपके अंडकोश टेस्टिकल्स आपके हार्मोन्स को बनाते हैं, उसमें एक testosterone हार्मोन होता है। वो क्या काम करता है, आपके स्पर्म की जो बनावट हो गई या स्पर्म की जो काउंट हो गई उस चीज़ पर फ़ायदा देता है। आपकी बोन्स को थोड़ा सा मजबूत बनाने का काम करता है। दूसरा, आपकी जो दाढ़ी है, दाढ़ी मूछें हो गई या आपकी हाइट हो गई, आपका वेट हो गया, ये सब आपके testosterone hormones ही उसको बैलेंस करके रखता है। अब ये बनता कैसे है? अगर आपका Testosterone Level डाउन है तो क्या-क्या आपके इफेक्ट आ सकते हैं। सबसे पहले आपकी बोन्स थोड़ी सी वीक हो जाएंगी। दूसरा, आपकी सेक्सुअल डिज़ायर आपकी डाउन हो जाएगी, आपको सेक्स करने का शायद कम मन करे या बिल्कुल ही मन ना करे। तीसरा, अगर testosterone डाउन है तो आपकी जो इरेक्शन है, इरेक्शन भी उस तरीके से प्रॉपर नहीं आता है कि आपको इंटरकोर्स में इंडल्ज हो रहे हो लेकिन वहाँ पे आपका जो इरेक्शन है वो प्रॉपर नहीं आ रहा है। टाइमिंग पे भी असर आता है, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन पे भी आपका testosterone कहीं ना कहीं असर डालता है। तीसरा, अब आप क्या कर सकते हो उस चीज़ को कि कैसे पता करें आपका testosterone कितना जा रहा है या आपकी बॉडी में कितना लेवल चल रहा है उसका। आप उसके लिए एक testosterone का टेस्ट करा लो, हार्मोनल एसे करा लो, उसमें आपका testosterone की लेवल्स लिख के आती हैं, वैल्यू लिख के आती हैं। जो नॉर्मल एक हेल्दी पर्सन में वो 300 से लेके 900 तक रहता है। अगर 300 से 900 के बीच में आपका testosterone आ रहा है, यानी कि 350 आ रहा है, 400 आ रहा है, 500 आ रहा है, तो कहीं ना कहीं आपका Testosterone Level बिल्कुल ठीक है, वहाँ पे कुछ वरी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर इस वैल्यू से थोड़ा सा नीचे आता है, 250 आ रहा है, 200 आ रहा है, तो कहीं ना कहीं आपके testosterone में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है कि आपको उसको देखना होगा, आपको उस लेवल पर थोड़ी सी चिंता करनी होगी कि क्योंकि ये एक हार्मोन आपकी दूसरी चीज़ों पर भी असर डाल सकता है। अब आपके समझ में आ गया सारी चीज़ें कि आपको testosterone कम हो गया या इसकी वजह से इशू क्या आ रहा है। अब इसको ठीक कैसे करें? सबसे पहले तो अपनी जो लाइफस्टाइल है उसमें एक्सरसाइज को ऐड करो। Testosterone आपकी एक्सरसाइज से ही इंप्रूव होगा। एक्सरसाइज के साथ साथ डाइट, कि आप कुछ भी खा रहे हो, चाहे दो रोटी खा रहे हो, चार रोटी खा रहे हो, आपका वो शरीर उसको पचा पा रहा है कि नहीं, आपको ये देखना होगा। तो अगर आप कुछ भी खा रहे हो वो आपके शरीर को लग रहा है, तो अगर वो सही से पच रहा है, यानी कि आपका मेटाबॉलिज्म थोड़ा सा ठीक है, आपका गट थोड़ा सा ठीक है, आपके इंटेस्टाइन वगैरह प्रॉपर काम कर रहे हैं, तो यानी कि वो आपका खाया हुआ शरीर को लगेगा और वो चाहे तो हार्मोन्स के रूप में या आपके दूसरी चीज़ों के रूप में वो चेंज होगा ही होगा। तो आपको अपना मेटाबॉलिज्म ठीक करना है, उसके लिए आपको चाहे अल्कोहल छोड़ना हो, चाहे आपको टबैको छोड़ना हो, या आपको एक्सरसाइज शुरू करनी हो, रनिंग शुरू करनी हो, या आपको मेडिटेशन करना हो, ये सारी चीज़ें अपनी लाइफ स्टाइल में ऐड करनी है। इसके अलावा कुछ डाइट ऐसी हैं जो आपके testosterone पे सीधा-सीधा काम करती हैं, जिसके लिए आप अखरोट खा सकते हो, आप बादाम खा सकते हो, आप अंजीर खा सकते हो। इनको रात को भिगोइए, सुबह खाइए, ये आपके testosterone में बूस्टर में काम करती हैं। अगर आपको बाहर से कुछ सप्लीमेंट्स लेने हैं तो आप उसमें जिंक सप्लीमेंट ले सकते हो, आप उसमें विटामिन बी ट्वेल्व ले सकते हो, आप उसमें विटामिन डी थ्री ले सकते हो। आप ये सब चीज़ें शुरू करोगे तो आप देखोगे कि थोड़ा सा testosterone रेज होगा। अब testosterone आपकी दाढ़ी मूछों के लिए या आपकी बोन्स के लिए या आपके सेक्सुअल डिज़ायर के लिए, सभी के लिए ज़रूरी होता है, तो इसके एक लेवल में बने रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें आप फॉलो करनी है और ये सारी चीज़ों के साथ साथ एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, चाहे मेडिटेशन करो, चाहे किसी भी तरह की फिजिकल एक्सरसाइज करो, वो सारी चीज़ें करने के बाद आप देखोगे कि testosterone ऑलरेडी थोड़ा थोड़ा सा बूस्ट होने लग गया है। और अगर आप चाह रहे हो कि वो सारी चीज़ें आप फॉलो कर ली और फिर भी चीज़ें नहीं बदल रही हैं, या फिर आप किसी और तरीके से आप इरेक्शन आपका डाउन जा रहा है या सेक्सुअल डिज़ायर आपकी कम जा रही है, testosterone रिपोर्ट्स में कम आ रहा है, तो आप नीचे दिए गए नंबर से हमसे बात कर सकते हैं और इस प्रॉब्लम के लिए एक राइट सोल्यूशन ले सकते हैं कि यहाँ से गाइड किया जाएगा आपको कैसे आप testosterone अपना बढ़ा सकते हैं या सेक्सुअल डिज़ायर अपनी ठीक कर सकते हैं, या इरेक्शन में कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो उसके लिए भी एक प्रॉपर राइट सोल्यूशन यहाँ से ले सकते हैं। इसी तरह के किसी दूसरी वीडियो में मिलते हैं अगली बार। धन्यवाद।